बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। Health Zindagi चैनल में मैं अब्दुल शफीक खान Raipur Chhattisgarh से आप तमाम दोस्तों का इस्तकबाल करता हूँ और अल्लाह से आप लोगों के स्वस्थ रहने की दुआएं मांगता हूँ। जैसा कि दोस्तों, मैं आज एक टोटका आप लोगों के बीच में लेके आया हूँ, वो बकरी, इंग्लिश में गॉड और बाकी जुबानों में क्या बोलते हैं मुझे जानकारी नहीं। तो इसके दो टोटके मैं आप लोगों को बताऊंगा। एक बच्चों की नींद, बड़े बुजुर्गों की नींद और जवानों की नींद, जो रात में नींद टूट जाती है, उठ जाते हैं, बार बार नींद टूटती है, और वो बच्चे जो रात में माँ बाप को सोने नहीं देते, रात भर रोते हैं उठ उठ के, तो ये एक टोटका है जो बहुत ही अच्छा है और कामयाब है, मेरा आजमाया हुआ है कई लोगों पर। तो दोस्तों, इसको करना कैसे है कि जैसा ये आप देख रहे हैं, ये मैगनी है, ये मैगनी आप देख रहे हैं मेरे हाथों में है, ये मैगनी, मैगी कई नामों से दूध और रेंडी भी बोला जाता है। ये बकरी की मैगनी है। आपको करना क्या है कि इनको सरहाने के नीचे सात या चार कपड़े में लपेट के, जो बच्चा रात में बहुत ही रोता है, माँ बाप की नींद को हराम कर देता है, तो बस कपड़े में लपेट के इसको रख दीजिए, तो इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह ने चाहा तो बच्चा सुकून की नींद सोएगा। अगर आप चाहें तो दो तीन दिन रखे रहिए ताकि उसका हमेशा के लिए ये रात का रोना छूट जाए। और दूसरी चीज़ ये है कि जैसे बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, रात में सो रहे हैं, अचानक आंख खुल जाती है, दो दो तीन तीन बार नींद से जग जाते हैं, नींद नहीं आती, तो उनके लिए ये है कि सफ़ेद बकरी, ये याद रखना है कि सफ़ेद बकरी होनी चाहिए, एकदम सफ़ेद, कहीं काला कोई धब्बा नहीं होना चाहिए। उसकी सींग को लेना है, सींग को लेने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं ये सींग है इसका, ऐसा सींग लेके जिसकी नींद टूट जाती है रात में, तो उसके सरहाने के नीचे अगर आप रख देते हैं तो इंशाअल्लाह वो सुकून की नींद सोएगा और उसका जो नींद का टूटना है वो ख़त्म हो जाएगा। तो मेरे अल्लाह ने चाहा तो आप लोग इस नुस्खे को अपनाइए और शिफा पाइए। मेरे अल्लाह ने चाहा तो आप लोगों को सौ फीसदी फ़ायदा पहुंचेगा। ये टोटका है, ये कोई दवा खाने की पीने की नहीं है, टोटका है। आप इसको इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जय।